केंप वन भिलाई स्थित शी धनवंतरी मेडिकल स्टोर में 17-18 जुलाई की दर्मयानी रात चोरों ने छट की शीट उखाड कर फाल सिलिंग को तोड़ते हुए प्रवेश किया और चोरी की घटना को अंजाम देकर फरार हो गए लेकिन पुलिस ने अपनी ततपरता दिखाते हुए 24 घंटे के भीतर तीन चोरों को गिरफतार कर लिया 17-18 जुलाई की दर्मयानी रात शातिर चोरों ने नाट की अधंग से कैंप एक स्थित श्रीधनवंतरी मेडिकल स्टोर में चोरी की घटना को अंजाम दिया चोर बड़े ही इत्मिनान के साथ श्रीधनवंतरी मेड छै आदमी नजर आ रहे थे इन चोरों ने पहले तो गल्ले में रखे 50,000 रुपे नगदी पर हांसाफ किया और उसके बाद मिटकल इस्टोर में रखे कुछ कीमती दवाएं एवं अन्य सामान भी ले उड़े दुकान के संचालक ने जब 18 तारीक को दुकान का शटर खोला तब उन्हें अपनी दुकान में चोरी होने की बात पता चली ततकाल दुकान संचालक ने चावनी थाना में लिखिश शिकायत दर्च कराई जिस पर चावनी थाना पुलिस ततकाल तफ्तीश में जुट गई और 24 घंटे के भीतर ही कुल 6 बदमाशों में से 3 बदमाशों को सर कुछ 6 संदिक लोग CCTV कामरा में दिखे हैं जो उपर से घुषके पुरा प्रॉपर प्लान आउट करके सारे क्यामरा जामराज बंद करके लाइट बंद करके कि एंसीबी किरा के 50 जार नगत और कम से कम 20-25-30 जार उपय का सामान यहां से लेके रहे हैं जो हम अभी इंस्पेक्ट कर रहे हैं अभी सर हो सकता है बट अभी संदिमलाब एससे को वह नहीं कर सकते पॉइंट आगे की कारवाई नहीं होती अभी देखते हैं पता करते हैं अपने सोर्स में ऐसा नहीं होगा सर जो होंगे यहां के लोकल्स हैं जिनको अच्छे सा पता था कि यह स्टोर्स में कहां से घुसना है यह कूलर्स दिख रहे हैं वहीं पर ही वो कर रहे थे वैसे एक्जिक्ट हाँ जी सबसे पहले करवा दिया तो अब थोड़ी देर में उ पहले आइटम्स हैं गाओं और गाओं-खिड़ों में जो बिकते हैं वो सारे आइटम्स नॉर्मल मेडिसिन्स वो नहीं लेके गए हैं सब कम से कम 25-30,000 रुपए का समान होगा श्रीधनवंत्री मेडिकल इस्टोर कैमप वन भिलाई में हुई चोरीज में आस पास के घरों में लगे हुए CCTV कैमरे के फुटेज के आधार पर तीन शातिर चोर आज पुलिस की गिरफ्त में हैं जिससे यह साबित होता है कि सुरक्षा से संबंदित उत्पादों को आम जन्मानस को भी प्रयोग में लाना चाहिए Grand A.C.N. News के लिए भिलाई से संतो शर्मा की रिपोर्ट